नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Veterinary Classes यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो पे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप में से बहुत सारे लोगों का comment आ रहा था कि जो सैलाइन आईवी रूट से हम पशुओं को देते हैं, जब भी हम पशु को ग्लूकोज चढ़ाते हैं तो बहुत सारे ऐसे जो सैलाइन आते हैं सैलाइन फॉर्म में जो कि हम आईवी रूट से पशु को देते हैं, ठीक है, तो उनके बारे में हमें एक एक करके वीडियो बनाकर दीजिए, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DNS के बारे में, ठीक है। तो ये जो DNS है ये किन स्थितियों में, किन कंडीशन में हम पशु में लगाते हैं और किन किन रोगों में, यानी कि और कहाँ से आप इसको परचेज़ कर सकते हैं, कौन से इंजेक्शन इसमें आप मिलाकर चल सकते हैं, ठीक है, और किन किन बातों का हमें ध्यान देना चाहिए, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में हम DNS के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस, सबसे पहली बात तो है कि DNS को, DNS की जो फुल फॉर्म है इसको हम बोलते हैं dextrose normal saline, ठीक है, dextrose normal saline इसकी फुल फॉर्म है। और दूसरी बात, इसका जो रूट होता है वो आईवी होता है, यानी कि इंट्रावेनस रूट के द्वारा सीधे हम पशु की जुगुलर वेन में, जो कि ब्लड वेन होती है या फिर डॉग में सिफेलिक वेन होती है, फिमोरल वेन होती है, ठीक है, तो डायरेक्ट हम पशु की जो खून की वेन होती है, ब्लड वेन होती है, वहाँ पे हम इस इंजेक्शन को या फिर इस सैलाइन को चढ़ाते हैं पशु में। और ये जो सैलाइन है बिल्कुल सावधानीपूर्वक जो है पशु में चढ़ाना होता है, कोई जोर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए। तो गाइज़, ये जो G N D N S है, जिसे कि हम dextrose normal saline कहते हैं, ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कि कब, किन कंडीशन में, किन स्थितियों में हमें पशु में इसको उपयोग में लाना चाहिए। तो गाइज़, सबसे पहले तो ये है कि ये जो DNS है ये पशु में एक वरदान के रूप में काम करता है, ठीक है, यानी कि जिस पशु को पानी की कमी हो गई है, डिहाइड्रेशन हो गया है, बहुत दिक्कत है पशु में और पशु काफ़ी ज़्यादा मतलब डिहाइड्रेशन का शिकार हो गया है, ठीक है। और दोस्तों इसी के साथ कई बार हम पशु का ऑपरेशन करते हैं, ऐसी स्थितियां बन जाती हैं कि पशु का ऑपरेशन करना पड़ता है, तो पशु की जो एनर्जी होती है वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाती है, लो एनर्जी पशु की हो जाती है। ऑपरेशन करने के बाद पशु की जो एनर्जी है वो काफ़ी वीक हो जाता है पशु। तो एनर्जी को इंक्रीज़ करने के लिए भी पशु में क्या होता है कि dextrose normal saline को दिया जाता है।
और दोस्तों इसी के साथ बहुत सारे ऐसे पशु में रोग होते हैं, जैसे कि पशु में मिल्क फीवर हो गया है, ठीक है, या फिर कोई ऐसी कंडीशन जिसमें कि पशु बिल्कुल ज़मीन पर ही गिर गया है और पशु को एनर्जी की ज़रूरत है और पशु को हमें जल्दी मतलब रिकवर करना है, तो भी जो डेक्सट्रोज़ है उसको हम उपयोग में लाते हैं। इसी के साथ कोई जानवर शौक में चला गया है या फिर पशु जो है चक्कर खाकर एकदम से ज़मीन पर गिर गया है, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में भी जो डेक्सट्रोज सेलाइन है उसको हम पशु में उपयोग में ला सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और दोस्तों कई बार क्या होता है कि पशु में अकड़न हो जाती है, ठीक है, पशु की जो नसें होती हैं उसमें कमजोरी आ जाती है, वीकनेस आ जाती है, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में भी जो डेक्सट्रोज सेलाइन है उसको पशु में दिया जा सकता है, ठीक है। अब दोस्तों अब हम बात करते हैं कि किस टेम्परेचर में हमें जो DNS है वो उपयोग में लाना चाहिए। तो गाइज़ ये जो कई बार क्या होता है कि हमारे जो वेटनरी के भाई हैं वो बाइक वगैरह पे जाते हैं, ठीक है, तो जो इसकी पशु में इफ़ेक्ट करने की क्षमता होती है वो कम हो जाती है, ठीक है, यानी कि जितनी तेज़ी से ये पशु में काम करना था तो बाइक पर धूप इस पे पड़ रही है, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है कि ना तो नॉर्मल टेम्परेचर पे ना तो हाई टेम्परेचर पे इसको उपयोग में लाना होता है। इसका जो उपयोग होता है इसको आप जो बॉडी टेम्परेचर होता है बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से आप इसको पशु में उपयोग में ला सकते हैं, कोई दिक्कत वाली इसमें बात नहीं है। और दोस्तों इसी के साथ हम बात करते हैं, बहुत सारे लोगों का comment आता है कि क्या हम प्रेग्नेंट पशु में D N S dextrose normal saline को उपयोग में ला सकते हैं या फिर नहीं। तो गाइस dextrose normal saline को आप पूरी तरह से प्रेग्नेंट पशु में उपयोग में ला सकते हैं, लेकिन एक दो बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए कि प्रेग्नेंट पशु को किसी भी तरह की तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। उसको खड़े खड़े अगर आप हो सके जितना तो प्रेग्नेंट पशु को खड़े खड़े ही आप आईवी रूट से इसको लगाएं, ताकि जो पशु के पेट में पल रहा भ्रूण है उसको किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो इसीलिए हमेशा प्रेग्नेंट पशु को उपयोग में लाएं, लेकिन खड़े खड़े आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ये किस जगह पे आपको, किस मार्केट में आपको मिलेगा। तो गाइस ऑनलाइन IndiaMART पे आपको ये मिल जाएगा। इसी के साथ जो वेटनरी की मेडिसिन की दुकान होती है, वेटनरी डिस्पेंसरी होती है, हॉस्पिटल्स होते हैं, वहाँ पे भी आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। और दोस्तों क्या है कि ये जो है ये आपको पाँच सौ साढ़े चार सौ एम एल की बॉटल आती है, साढ़े चार सौ एम एल या फिर एक लीटर में ये जो dextrose normal saline है ये आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि नॉर्मली किन पशुओं में इसकी क्या डोज रहती है, किन पशुओं में हम कितना कितना इसको उपयोग में ला सकते हैं।
तो गाइस जैसे कि अगर आपका जो जानवर जैसे कि डॉग है तो डॉग में ये तो वेटनरी डॉक्टर के हिसाब से रहता है कि किस पशु की किस तरह की हालत है और कौन सी बीमारी में इसको उपयोग में लाया जा रहा है, तो उस तरह से जो है इसकी जो है डोज रेट को निर्धारित किया जाता है। तो वैसे जो डॉग है आमतौर पर उसमें 200 से 300 एम एल आई वी रूट के द्वारा इसको दिया जाता है। और इसके अलावा जैसे कि गोट और शीप है हो गई जो कि स्मॉल एनिमल में आते हैं, ठीक है। तो गाइस ये जो जानवर हैं इनमें वैसे तो 500 एम एल लगाया जाता है, फिर भी ये आपका वेटनरी डॉक्टर प्रेफर कर सकता है कि क्या डोज रेट रहेगी। और जो cattle, buffalo, goat, sheep, ये सॉरी गाइस जो बड़े जानवर हैं जैसे कि, ठीक है, जो काऊ है, बुफेलो है या फिर ऑक्स है, तो इनको जो है क्या है कि एक लीटर से लेकर तीन लीटर के बीच में प्रेफर किया जाता है डॉक्टर की सलाह के अनुसार डोज रेट का, ठीक है। और गाइस इसके साथ आप बात करते हैं कि कौन-कौन से इंजेक्शन आप इसमें मिला सकते हैं। तो गाइस इसमें अगर हम एंटीबायोटिक के तौर पे बात करें तो जो आईवी रूट से एंटीबायोटिक इंजेक्शन आते हैं तो उनको आप इसमें मिला सकते हैं। लेकिन और दोस्तों इसी के साथ जो है अगर बकरी में आप इसको उपयोग में ला रहे हैं तो बकरी में जो ड्रिप है वो धीरे-धीरे आपको लगानी है DNS की, ठीक है। और माइफैक्स भी आप पशु में लगा सकते हैं। अगर मिल्क फीवर बकरी को है तो माइफैक्स भी आप 25 से 30 एम एल जितना भी वेटनरी डॉक्टर आपको प्रेफर करे तो वो लगाना है, ठीक है। मिक्स कर सकते हैं आप नॉर्मल सलाइन में, डेक्सट्रोज में। और गाइज इसमें आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जो माइफैक्स है उसमें किसी भी तरह का जो दूसरा इंजेक्शन आता है वो नहीं डालना है। और ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन इंजेक्शन माइफैक्स में बिल्कुल भी ना डालें। और माइफैक्स को भी बॉडी टेम्परेचर तक, उसका जो बॉडी टेम्परेचर है वो गर्म पानी में मिलाकर ही फिर उपयोग में लाना चाहिए। तो गाइज़ ये जो है इन बातों का आपको बिल्कुल ध्यान रखना है अगर आप DNS का उपयोग पशु में कर रहे हैं तो, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपको dextrose normal saline पर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और Veterinary Classes यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।